ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र। आज मैं आपको आपके कुछ प्रश्नों का जवाब दूँगा और दो ज़रूरी बातें बताऊँगा उन लोगों के लिए जिनकी आयु 40 साल से 70 साल या 80 साल के बीच में है। हालाँकि ये समस्याएँ कभी भी किसी को भी हो सकती हैं, लेकिन आमतौर पे ज़्यादातर इस एज ग्रुप में आप उन समस्याओं का सामना करते हैं। महिलाओं को अलग से और पुरुषों को अलग से बताऊंगा, क्योंकि शायद प्राइवेसी किसी की हर्ट ना हो या महिलाएँ ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हैं। और यदि महिलाएँ चाहें तो पूर्ण रूप से वो अपना, जब मैं ये कोर्स करवाऊंगा तो कैमरा बंद रख सकती हैं, अपना नाम भी नहीं बताएं तो भी मुझे समस्या नहीं होगी, लेकिन हमारा इंटरेस्ट इस चीज़ में होगा कि हम कैसे समस्या का समाधान करें। और मैंने ये आयु इसलिए बताई कि यह वो आयु है जब एक महिला सबसे ज़्यादा इमोशनल टर्बुलेंस जिसे कहते हैं ना, उसको फेस करती है। शरीर में बहुत सारे चेंजेस आते हैं और उसका मानसिक स्वास्थ्य पर भी गहरा प्रभाव पड़ता है। और लगभग लगभग ऐसी ही स्थिति पुरुषों के शरीर में और मन में होती है कि जब 40 के बाहर जाते हैं तो एनर्जी लेवल थोड़ा-थोड़ा कम होने लग जाता है। हर दिन, शायद हर महीने आपको लगता है कि अब मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, है ना, वो वो फीलिंग आती है। तो उस स्थिति में हम कैसे अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को मेंटेन कर सकते हैं, यह बताऊंगा। दो अलग-अलग कोर्स इसके लिए डिज़ाइन किए हैं, तैयार कर लिए हैं, उस पर काम पूरा हो गया है लगभग, एक महिलाओं के लिए और एक पुरुषों के लिए। हाँ, अगर आपको लगता है अभी भी आप स्वर विज्ञान के कुछ लाभ लेना चाहते हो कि सूर्य स्वर से ये लाभ हो जाए, चंद्र स्वर से ये लाभ हो जाए, तो अभी आप थोड़ा इंतजार करो इस इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। इसका मतलब आपका अभी सही समय नहीं है, अभी थोड़ा और दुनिया की भागदौड़ में और थोड़ा आप समय व्यतीत करो। जब आपको ये अनुभूति हो जाएगी कि नहीं, अब मेरा समय है अपने आप पर ध्यान देने का, अपने इंद्रियों पर ध्यान देने का, मेरा जन्म क्यों हुआ था इस कारण को खोजने का, तब हम आपका स्वागत करेंगे इस कोर्स के लिए। और अगर आप अभी भी ऐसे ही पूछते हैं कि धन का लाभ कैसे हो जाए और शत्रु पर कैसे विजय प्राप्त कर लें, ये भी बताऊंगा। ये भी बाएं हाथ का खेल है स्वर विज्ञान में तो। तो लेकिन अभी ये दो कोर्स जो हैं ये आपके लिए नहीं है, तो अभी इनका नाम भी नहीं सोचा मैंने, अभी इनका नाम भी आपको फिर बताऊंगा कुछ ही दिनों में। और इसके अलावा क्योंकि हम आमतौर पे भारतीय समाज में क्या है हमारी धारणा कि हम मानसिक स्वास्थ्य पर बात नहीं करते बिल्कुल भी, तो हम तो ऐसे कह देते हैं पागल है पागल है, ऐसे ऐसे शब्द बोल देते हैं ना, तो जो कि बहुत गलत है। और ऐसे नहीं, ऐसे हम सोचते हैं कि जो कोई नहीं मंदिर चले जाओ, कहीं घूमने चले जाओ, थोड़ा खाना पीना अच्छा खा लो, ठीक हो जाओगे। नहीं, देखो मानसिक जो समस्या है ना उसका समाधान इतना आसान नहीं है। आपको एक छोटा सा जुकाम भी हो जाता है, सिर में दर्द भी हो जाता है, आप कितना प्रयत्न करते हो उसके लिए, कितना उपाय करते हो, है ना। तो आप के जो मन पर जो आघात लगा है वो भी एक प्रॉपर थेरेपी के माध्यम से ही ठीक होगा। पहले हमारी थेरेपी थी ध्यान की, पूजा की, तीर्थों में यात्रा करने की, गुरु सेवा से भी बहुत लाभ होता है। लेकिन अब हम शहर की लाइफ में जो है ना इतना जकड़ गए हैं कि अब इतना हम कंफर्टेबल नहीं है उन सब चीज़ों को लेकर, तो इसलिए समस्या और ज़्यादा विकराल रूप लेकर आती है। एक तो ये बात, दूसरी बात कि कुछ आपके प्रश्नों के आज मैंने जवाब देने हैं। तो श्रीश पटेल जी, इन्होंने पूछा है कि खेती बाड़ी में कौन से स्वर में मुहूर्त करें। खेती बाड़ी के लिए आप चंद्र स्वर का प्रयोग करें, आपको बहुत लाभ होगा, आपकी जो है खेती जो हार्वेस्ट है अच्छी होगी। लेकिन इसके लिए भी दो तीन फैक्टर हैं वो ध्यान में रखने पड़ते हैं कि किस मौसम में क्या वस्तु आप बो रहे हैं और उसकी दिशाएं क्या है और आपका कैरेक्टर क्या है, क्योंकि स्वर का प्रयोग कौन कर रहा है, आप ही कर रहे हैं ना, तो इसलिए ये थोड़ा सा स्पेसिफिक हो जाता है। आमतौर पे चंद्र स्वर कह दिया जाता है, लेकिन इसके भी कुछ प्रयोग हैं। और महादेव के नाम से है ये, उन्होंने बोला है कि स्वर विज्ञान में जो सही मार्ग पे चलना ही ना चाहे उसे कैसे बदल कर हम सही मार्ग पे ला सकते हैं और गलत करने से कैसे रोक। मैं समझ सकता हूँ, ये शायद मुझे लगता है कि अपने बच्चों के बारे में या किसी निकट संबंधी के बारे में बात कर रहे हैं। हालांकि काफ़ी हद तक हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन जिसने गलत मार्ग पर चलना चुन ही लिया है तो दो बातें हैं यहाँ कि कौन डिसाइड करेगा कि ये गलत मार्ग है या सही मार्ग है, एक। दूसरा, जब उसने चुन ही लिया है तो उसको थोड़ा ठोकर खा के आने दो, तब वो वापस लौट के आएगा। जैसे मैंने अभी शुरुआत में बोला ना, मैंने आपको कंपेल नहीं किया, मैंने आपको ऐसे नहीं बोला कि नहीं नहीं ये तो आपको कोर्स करना ही चाहिए, ये तो बहुत ज़रूरी है। नहीं, मैंने कहा अगर आप अभी ऐसे ही सोच रहे हो कि सूर्य स्वर का चंद्र स्वर का ऐसे लाभ ले लें हम, तो अभी आप थोड़ा और घूमो, जब थक जाओगे तब आना दोबारा, हम तो यहीं बैठे ही हैं, तब आपको थोड़ा मानसिक आध्यात्मिक उत्थान की ओर लेकर जाएंगे। तो हर एक कार्य का निश्चित समय है। मेरी ऐसी श्रद्धा है जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बोला है गीता के उपदेश में कि हर कर्म का समय निश्चित है, तो आप उस समय की प्रतीक्षा कीजिए, उस समय का सम्मान कीजिए, वो आपके पास आ ही रहा है। आशीष पंडित जी ने बोला है कि शुगर के लिए उपाय बताएं। शुगर के लिए स्वर विज्ञान में सबसे प्रभावशाली उपाय जो मैंने लगभग डेढ़ दो सौ लोगों पे अभी तक इसका प्रयोग करवाया है और 99% बहुत अच्छा रिजल्ट आता है इसमें, कि जब आपका सूर्य स्वर जागृत है तब आप कपालभाति का अभ्यास करें। कपालभाति एक अलग से क्रिया है, कुछ लोग उसे प्राणायाम भी कहते हैं, लेकिन आप उस क्रिया को समझें, उस क्रिया को करें जब आपका सूर्य स्वर जागृत हो तो आपको डायबिटीज़ में बहुत लाभ मिलेगा। क्योंकि उसकी साइंस को समझिए आप, जब सूर्य स्वर के प्रभाव में हम कपालभाति का अभ्यास करेंगे तो हमारी जठराग्नि प्रदीप्त होगी, मेटाबॉलिज्म जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, बढ़ेगा और पेनक्रियाज एक्टिव होगी, इंसुलिन पैदा होगा अच्छे से, तो शुगर में उस क्रिया से बहुत हेल्प मिलती है। रूबी सिंह जी ने कहा है कि बच्चों की नौकरी का फॉर्म कौन से स्वर में भरवाएं। फिर ये बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन हो जाता है, तो लेकिन आमतौर पे हम कह देते हैं कि चंद्र में, लेकिन देखना पड़ेगा कि बच्चा का करेक्टर क्या है, कब वो दिन के किस समय में फॉर्म भर रहे हैं और उनकी दिशाएं क्या है। वो शायद शायद कभी भी कभी कभी सुषुम्ना और चंद्र का भी एक योग बनता है, लेकिन आमतौर पे चंद्र स्वर में आप करवाएंगे तो ज़्यादा वो सेफ है। अगर बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक जाएंगे तो सुषुम्ना का भी थोड़ा इसमें प्रयोग है, लेकिन उसके लिए थोड़ी और डिटेल मुझे जाननी पड़ेगी आपके बारे में। और हाँ, किसी ने ये पूछा है कि अगर किसी से पैसे लेते हैं और जेब में रखते हैं तो कौन सा स्वर होना चाहिए? आप पैसे लेने में, पैसे आप अपनी तिजोरी में रखें, उस समय भी आपका चंद्र स्वर जागृत होगा तो वो पैसों का ठहराव ज़्यादा होगा, आपके पास ज़्यादा देर तक टिकेंगे। और जब आप अपने बैंक में अकाउंट में भी पैसा जमा करवाते हैं तो वो तो है तो आपके पास ही, हालाँकि आपके लिए ही है, आपके अकाउंट में ही जा रहा है वो, अगर तब भी चंद्र स्वर का प्रभाव है तो भी पैसा ज़्यादा देर तक टिकता है। ये तो बहुत ही प्रूवन फैक्ट है, बहुत ही हजारों लोगों पे इसको सिद्ध किया है। जिन लोग कहते हैं कि पैसा आता बहुत है रुकता नहीं, ख़त्म, बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया इस कॉन्सेप्ट को। जो ये बोले कि पैसा आता है रुकता नहीं, पैसा आता है वो कहते हैं फिर खर्च ही नहीं होता। चंद्र स्वर का इतना प्रभाव है, इतना शक्तिशाली प्रभाव है। और प्रणाम गुरुजी, हम ऐसा ही करते हैं पर लाभ नहीं होता। हाँ, ये बहुत ज़रूरी एक बात है कि कभी-कभी क्या होता है कि आप चंद्र स्वर में वो क्रियाएँ करते हैं जिसमें चंद्र का लाभ होता है, सूर्य स्वर के प्रभाव में सूर्य का कार्य करते हैं, लेकिन तब भी लाभ नहीं होता। ये लगभग एक डेढ़ घंटा लगेगा आपको पूरा एक्सप्लेन करने में, जो मैं अभी रविवार को क्लास लूँगा इस कोर्स के लिए, उसमें इसका उत्तर देने का प्रयास करूँगा। वो सबके लिए नहीं है तो, लेकिन इसका जवाब मैं उन लोगों को ज़रूर दूँगा जो लगभग 50-60 लोगों ने वो ज्वाइन किया है कि सूर्य के प्रभाव में सूर्य का काम नहीं हो रहा, चंद्र के प्रभाव में चंद्र का काम नहीं हो रहा। अब आप कह देंगे ये तो बेकार होता है, सब कुछ नहीं है ये स्वर विज्ञान में, ऐसे कुछ नहीं होता इससे। नहीं, इसका बहुत ही साइंटिफिक और आध्यात्मिक कारण है, मैं आपको बताऊँगा और आप देखना बहुत तेज़ी से आप प्रोग्रेस करना शुरू करोगे और जो शक्ति खत्म हो गई थी एक तरह से, उस शक्ति को दोबारा आप आता हुआ भी महसूस करोगे इसके जो प्रभाव है उसके बाद से। किसी ने पूछा है शेयर मार्केट में ऑप्शन ट्रेडिंग किस स्वर में करनी चाहिए?
पहले तो मैं ये सर्च करूँगा अब कि ऑप्शन ट्रेडिंग क्या होता है। हालाँकि मैं पहले बता चुका हूँ आपको कि स्वर विज्ञान डायरेक्टली आपकी इसमें हेल्प नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। किसी धोखे में ना पड़े, किसी धोखेबाज के चक्कर में भी ना आए। हम तो आध्यात्मिक उत्थान की बात कर रहे हैं और शेयर मार्केट की ऑप्शन ट्रेडिंग में नहीं। मैं हालाँकि ये बता सकता हूँ आपको स्टडी करने के बाद कि आज आप प्रॉफिट करोगे या लॉस, लेकिन ये नहीं बता पाऊँगा कि आप शेयर ट्रेडिंग में आज कैसा करने वाले हो, है ना। क्योंकि आप अगर मेरे सामने बैठे हो तो आपकी श्वास, आपकी भावदशा, आपकी एनर्जी कुछ बताएगी कि आप विजेता हो या हारने वाले हो, है ना। तो इस बात को समझें। लेकिन मैं आपको कोई ऐसी तरकीब बता दूँ, ऐसा कोई उपाय बता दूँ जिसके माध्यम से आप पैसा बनाओ, नहीं, ऐसा नहीं होगा, नहीं होगा। अगर कोई होगा तो मुझे भी बताना, मैं भी उसको सीखूँगा, उस क्रिया को। दुनिया के जिस कोने में होगा वहाँ जाके सीखूँगा, जितना पैसा खर्च होगा उतना पैसा खर्च करके सीखूँगा, क्योंकि ये नहीं होता। आप इस बात को समझें। यही मेरा प्रयास है कि आपके भ्रम को तोड़ना, ताकि आप गलत धारणा ना बनाएँ शास्त्र के बारे में, ज्ञान के बारे में। तो आप इस बात को बिल्कुल ही दिमाग से अपने निकाल दें कि शेयर मार्केट में कुछ लाभ हो जाएगा। हाँ, जो दुकानदार बैठा है, जो व्यापार कर रहा है, व्यापारी है, जो लोगों से डील कर रहा है, उनको ज़रूर अनेक अनेक उपाय बताता हूँ मैं और उनको लाभ होता है। और अगला कोर्स जो है हम शुरू करेंगे अक्टूबर की छः तारीख से, जो कि रविवार है। उसके लिए जिन लोगों ने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन करवा दिया है, अच्छी बात है, आपका स्वागत है। और अगर आप इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो आपका भी स्वागत है। अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में सब कुछ ठीक चल रहा है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसकी, तो हमारी शुभकामनाएँ आपके साथ हैं। लेकिन ये एक बहुत बड़े दुर्भाग्य की बात है कि भारत जैसे आध्यात्मिक देश में 99% लोग नहीं जानते कि ध्यान कैसे लगाएँ, मेडिटेशन कैसे करें, है ना। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। तो हम थोड़ा इसको बदलने की, चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। आशा करता हूँ आप मेरी बातों से सहमत होंगे और स्वर विज्ञान को अपने जीवन में उतारेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।